नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में शाउमी पोको X3 वर्सस रियल मी 95G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो पोको X3 में 6.51 इंच जबकी रियल मी 95G में 6.4 इंच की लेंथ मिलती है जोकी पोको X3 से कम है Width की बात करें तो Poco X3 में 3 इंच जबकी Realme 95G में 2.94 इंच की Width मिलती है जोकी Poco X3 से कम है बात करें थिकनेस की तो Poco X3 में 0.4 इंच जबकी Realme 95G में 0.33 इंच की थिनीस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो Poco X3 में 225 ग्राम्स जबकि Realme 9 5G में 188 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही Ips LCD की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Poco X3 में 6.67 इंचर्स जबकि Realme 9 5G में 6.5 इंचर्स मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio, Poco X3 में 85.16 जबकि Realme 9 5G में 83.92 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Poco X3 में 395 पिक्सेल प्रती इंच जबकि Realme 9 5G में 405 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशता है की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Poco X3 में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और Realme 9 5G की बात करें तो इसमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Poco X3 में single camera देखने को मिलता है, जिसमें की तीन different features मिलते हैं, और Realme 9 5G में भी single camera देखने को मिलता है, जिसमें 4 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information बेखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जोकी speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो, Poco X3 में Adreno 618 जबकी Realme 9 5G में Mali G57MC2 मिलता है चिपसेट की बात करें तो, Poco X3 में Qualcomm Snapdragon 732G और Realme 9 5G में MediaTek Dimensity 810 मिलता है बात करें RAM की तो, Poco X3 में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 6GB, 6GB, 8GB की RAM मिलती है जबकी Realme 9 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB, 6GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो Poco X3 में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB, 128GB, 128GB की Storage मिलती है जबकी Realme 9 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB, 128GB Storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो, Poco X3 में up to 512GB जबकी Realme 9 5G में up to 1TB है Operating System की बात करें तो, Poco X3 में Android V10Q, जबकी Realme 9 5G में Android V11 देखने को मिलती है Battery Poco X3 में 6000MH जबकी Realme 9 5G में 5000MH देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं Colors की बात करें तो, दोनों phone में same ही, दो colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बात बात करें प्राइस की तो, Poco X3 में 3 variant देखने को मिलते है जो की 6GB RAM 64GB Storage के साथ 19,990 रूपीज 6GB RAM 128GB Storage के साथ 16,999 रूपीज 8GB RAM 128GB Storage के साथ 18,999 रूपीज में मिल जाता है जबकि बात करें, Realme 9 5G की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते है जो की 4GB RAM 64GB Storage के साथ 14,999 रूपीज 6GB RAM 128GB Storage के साथ 17,499 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं, प्रांजन कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो Xiaomi Poco X3 में 8 फाइदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें, Realme 9 5G की तो उसमें 8 फाइदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है, result की तो, डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main camera में Poco X3 आगे है Front selfie camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में Poco X3 आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Oppo A74 5G है, दुसरा Moto G60 है, तीसरा Infinix Note 11 है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Motorola H20 Fusion है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना